हेलो गाइज वेलकम टूई जीवेश टड़ी आई होप आप सभी अच्छे होंगे तो आज कैसे स्टार्ट करते हैं आज अपने बात करेंगे आने वाले 120 दिन की स्ट्रेटेजी के बारे में सब बाते करेंगे आज मैं सिर्फ हो सिर्फ आपके समक्स बाते करने के लिए हाजिर हुआ हूँ पढ़ाई चलती रहे कि कुछ स्ट्रेटेजी देखो मेरे को ये लगता है कि मैं जिस पेपर के अनलाइज करके आपको प्रवाइड कर रहा हूँ मेरल मैं पूरी स्टैटेजी प्रवाइड कर रहा हूँ यदी आप लोगो नहीं स्टैटेजी अपना लिए आप हंड्रिट एण बन परसंट आप ये पेपर किलिए पर करके चाओगे यदि आपने सही तरीके से जो मैं कहना चाता हूँ जो मैं किर्वाना चाता है यदि वो पेड कोर्सी लॉंच कर रहा हूँ जो मेरे उपर दो या थीन दिन से जो अफवाहे लग रही है जो मेरे पर इलजाम लग रहे है ठीक है उनके बारे में बात करने हूँ आज मेरा मूड बहुत अच्छा है अपने खुले दिल से अराम से बाते करेंगे वीडियो लंबी होगी अराम से देखो यार अपने अपना एक प्रिवार है प्रिवार का कोई सदस्या आप से बात करना जाता है आप उस चीज़ को अराम से देखिए सर हम तो नोटिफिकेशन आने के बाद पड़ेंगे उन बच्चों के लिए भी कुछ ना कुछ मैसिज है आज की रीडियो में सब बारे में डिसक्रस करते हैं फुल एनरजी के साथ अपने अपने अपना सैसन स्टार्ट करते हैं सबसे पहले अपने क्या करेंगी ना पूरा कितना टाइम लगना चाहिए हमें और कितने टाइम में हम उस टोपिक को पूरा कर सकता है वो पूरा सब आज मैंने लिखके आपके सामने ले आए हूँ सबसे पहले फालतों की बात नहीं करूँगा सिद्धा इंडियन पॉलिटिपे लेके चलता हूँ सभीधान जिसे अप गंटे के लिए और 12 गंटे वालों के लिए क्या आप लहना है जो बच्चे देखो मैंने पॉल डाला तो सबने 4 गंटे में सबसे ज्यादा मैकसिम वोट आए दूसरा 6 गंटे था जो बंदे 4 गंटे के लिए कह रहे हैं होप वो कही ना कहीं जोब कर रहे होंगे या कुछ कुछ कर रहे होंगे उनसे रिक्वेस्ट है आने वाले 5 या 6 मिने प्लीज आप थोड़ा सा अपने आपको प्रिसान कर दीजिए थोड़ा सा अपने आपको मतलब आप तकलीफ दोगे तो आपकी आने वाले जिन्दगी बहुत अच्छी हो जाएगी तो उसको चार गंटे से 6 गंटे दिन में पढ़ रहा है मैं उस बंदे को इनव मानता हूं और 8 गंटे बाला फार बैटर है 12 गंटे बाला ज्यादा लोड लोड हो जाता है दिमाग में उस चीज़ पे भी आपने ध्यान रखना है अच्छ आब मैं बात करता हूं पूरी बाते मैं करता हूं आज प् गोलवेपर करते हैं, तीन दिन, तीन, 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 दो, तीन, ऐसे दिनों में आप इसको बांट रखा है अब मैं क्या कह रहा हूँ, वो चीज ध्यान दे रहा है यदि मैंने दो दिन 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 द कह रहा हूँ दो दिन के लिए कह दिया मेरा मानना है यह जित्ते के जित्ते टोपिक है यह सब के सब आप दो दिन के अंदर फिनिश करते होगे ठीक है मतलब एक दिन एक दिन से मैक्सिमम यह टोपिक नहीं है आप कहीं से भी कैसे भी पढ़ लीजे इंडियन पॉलिटी की बा करने कि कट करना का वीड है कि अपने कैसे कब कब पढ़ने लें Phillip को अपको बहुत पूरान के पुर्द कर लेंगे तो दो बहुत मैं था नहीं चलो मैं सिद्धी बात करता देखो एक इसमें एक टोपिक और जोड़ लेना उपराश्टर पती उपराश्टर पती आप कोगे साब उपराश्टर पती तो हमारे उसमें है नहीं आप कोगे उपराश्टर पती तो हमारे सलेबस में नहीं है तो आप क्यों जोड़ देखो हमेशा एक्जामी दरना गुमा फिरा के आपको परसन पूछता है मैंने माना आपके सलेबस में उपराश्टपती नहीं है परंतु आपके सलेबस में संसद तो है संसद में राज्यासबा और लोगसबा होती है लोगसबा और राज्यासबा होती है राज्यासबा का जो सभापती होता है वो उपराश्टपती होता है तो गुमा के वो एक्जामी दरना आपको कहा ले आया उपराश्टपती पे अब जब आप सभापती की बात करोगे तो वहाँ पर आपको कुछ न कुछ उपराष्टरपती की योग्यत आए उनका कारेकाल उनका जो भी बात्ती होती उपराष्टरपती की वो याद होने चाहिए तो उपराष्टरपती याद रखना अब मैं बात करता हूँ सर स्लेबस में चेंज हो जाए मैं हर इक टोपिक में बात करता चलूँगा सर यदि स्लेबस में चेंज हो जाए तब हम क्या करेंगे देखो बहुत बड़ा बड़ा स्लेबस आपका पूरा हो चुका है इसमें बचा क्या होगा मोलिक अधिकार, करतवया वगएरा ये सब कुछ और इसमें बच जाएगा सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट वगएरा इससे ज़्यादा कुछ भी इस स्लेबस में नहीं है मैं मानता हूँ यदि आपका एक्जाम में कुछ चेंजिज हो जाते हैं ये आपका 80-90 परसेंट आपका स्लेबस यही रहेगा कोई 10 परसेंट इदर उदर एक दो टोपी को जाते हैं तो वह आप 15 से 20 दिन के अंदर कवर कर लिए अब मैं बात करूँ सर ये पूरा करने में हमें कितने दिन लगेगे मैं जाता हूँ एक दिन आपका हाँ एक दिन आपका लगेगा याद करने में और एक दिन आप करोगे mcqs ये बात याद रख लिना 26 से 28 दिन के अंदर अंदर ये आपका पूरा होके इंडियर पोलिटिया आपके सामने होगी आगे बात करूँगा किस परकारसिया अपने को पढ़ना है इत्ती बात समझ कि मैंने हरेख टोपीक को लग करके रिख दिया रोकर आपको बता लेगे उपराष्ड़ पती आप याद रखेंगी उपराष्ड़ Polish निया होना मैं बड़ा प्यार से तोपिक है मैं वह चीज मेरी बात सुनो मेरी बात सुनो इधर मेरी तरफ देख के मेरी बात सुनो लिखने की आपको जुरत दिया आपको आज सिर्फ देखना है, लेटना है, सुना है, खाते पिते जब भी मर्जी देखो वीडियो देखो एक गंटा, दो गंटे, तीन गंटे जो भी है आपकी लिए इंदियन पॉलिटी के लिए मैं जो आपको बताऊंगा एक बात आपको मैं अभी के लिए कर देता हूँ यदी आपको मैंने कह दिया कि साब एक गंटा आपको पढ़ना है you have to study for one hours ठीक है per day आपको परते एक दिन में एक गंटा इंडियन पॉलिटी पढ़नी है तो ये मत कर देना कि आप राष्टपती की वीडियो देखती उसको आपने कोफी में नोट्स कर दिया कि हाँ जी साब अनुछेद बावन से बासर तक राष्टपती होता है बावन पद की जानकारी मिलती है त्रेपन अपने को क्या सक्तियों के बारे में चोपन अपने को निर्वाच्चन के बारे में इपिच्पन निर्वाच्चन की पदती के बारे में ये सब लिखोगे नोट्स मिनाओगे उसको एक गंटे में काउंट मत करना यदि आप ये काम करोगे आप से बड़ा मूरख कोई नहीं होगा ठीक है? वहाँ आप अपने आपको ही दिलासा दे रहे हो हाँ यार मैंने एक गंटा बढ़ लिया अपर आपने वास्ताव में नहीं पढ़ा याद रखना लिखना इस अपने इसमें नहीं होगा याद करना होगा सिद्धी से बात है एक दिन क्या करोगे राष्टरपती पढ़ोगे सबसे पहले क्या पढ़ोगे राष्टरपती विसेशता है आपको आखरी में करना पहले मत करना सबसे पहले क्या करोगे राष्टरपदी अगले दिन क्या करोगे अगले दिन साब मैं करूँगा समझ को मेरी बात अब आप मेरी बात समझ रहे होगे ठीक है कि एक दिन मैं राष्टरपदी परूँगा अगले दिन राष्टरपदी के MCQs करूँगा अगले दिन मैं क्या करूँगा मंतरी परीसद पढ़ूँगा ठीक है मंतरी परीसद पढ़ने के बाद उसके MCQs करूँगा उससे अगले दिन मैं क्या करूँगा परधान मंतरी पढ़ूँगा परधान मंतरी के MCQs करूँगा कुछ भी मत छोड़ना कुछ भी मत छोड़ना मैंने यहां पर आपको मनलब मिनिमम टाइम दिया यदि कोई आवरेज बच्चा भी बढ़ने बैठता है तो राष्टपती एक दिन के अंदर एक गंटे के अंदर खतम होगे वो खतम करके फैंक सकता है कोई लंबी चुड़ी ब जहां आपको मैंने दिन में यदि एक गंटा का है तो आपको वहां पर क्या करना हो सकता है आपको वहां पर दिन में एक गंटा 20 या 30 मिट एक्टर दे दोगे वो आपको आपकी फ्यूचर के लिए देने पड़ेगे आप समझ गयों 26 से 28 दिन के अंदर आप ये कंप्लीट करके फैंक दोगे इतनी बात याद रखना कैसे फैंक होगे एक दिन पड़ोगे दूसरे दिन करोगे यदि नहीं करोगे दो बुरे फस होगे आपको मुद्दे मुद्दे वाली बात कह रहा हूं अच्छा साब एक चीज होगी इंडियन पॉलिटी आप अरहाम से समझ गयो कि मैंने क्या बात आपको पीडियाप बेज़ दूँगा कोई प्रोलम नहीं है मैं थोड़ा स सबसे कुछ भी मत छोड़ना पुछ भी मैं आपके लिए राश्टेबरी की वीडियो लेके आना जाता हूं पर मैं फ़र्द जाता हूं पता है क्या आपका मनलव आपके लेके नहीं आप रहा है चलिए अब बात करता हूं मैं राजिस्तान का राजिस्तान का भुगोल वे परकरतिक संसादर अब मैं बात करूँ देखो मैंने सब पढ़ा हूए है मैं यह नहीं कहता मैंने यह तीन दिन लिख दिया तो मैं आपको यह कह रहा हूं कि आज आपने क्या बता आपको पता है आपको पता है कि अब मुख फसले दो दिन याद करो दो दिन डंडे ने के लिए उर हैं तक City का रगड़ से और है कि उप्सेज पलइ सने चेह को 7 वास्तव में, वास्तव में यह topic दो दिन का नहीं है जिसको आप डेली पाँच, दस पाँच, डस मिनट पड़ोगे तब भी वो topic पूरा होगा दो दिन मैं आपको इसलिए दे रहा हूँ, दो दिन मैं आपको इसलिए दे रहा हूँ ठीक है यह आप जब याद कर लोगे ना उसके बाद में आप डेली मैं कहते हो पांच मिनट भी आप पढ़ लोगे आपके लिए बहुत है जिस दिन याद हो जाएं एक दिन MCQs के लिए ऐसी वन के लिए वन परवन्या जीव यह मतलब आपका दो दिन के टोपिक है अगर इसको एकठा देखा जाए पर अपने राजिस्तान जई का एकजाम दिया है देखा है मैं आपको कह रहा हूँ राजिस्तान जई का सेम लेवल आएगा आप फिर मेरी बात सुन लेना राजिस्तान जई का सेम लेवल आएगा बार बार यह बात रिपीड कर रहरा हूँ आखरी में वही बात होगी जो मैं बोल रहरा हूँ मैं किसी चीज को एनलाईज करता हूँ तो मैं अपने बैटर तτικो करता हूँ मुझे पता है कि वो चीज कहां से आते हैं पढ़ाने में मैं हो सकता हूँ इतना अच्छा ना हूँ परन्तु मैं जिस सी को एनलाईज किसी एक्जाम को एनलाईज करके आपके सामने लेके हूँ आना वो चीज आप आपको मेरे को नहीं लगता आपको परवाइड कर सकेगा राजिस्तान जही में इस में ज़्यादा प्रोग्राम बगारा मतलब आपको हिंदी में आप देख लेना कि यार इसको क्या कह सकते हैं अपने जैसे कोई प्रोग्राम सरकार चला देते हैं पसुगों के लिए वो सब कुछ आप से पूछा जाता है अनुसंदान केंदर बगारा कहा है ठीक है यह सब के प्रसंद जादा आते हैं भेड के बारे में सबसे जादा पूछा गया था राजिस्तान जही में फिर्ड के बारे में इत्ते प्रसंद बने थे रपीटे इत्ते प्रसंद बने थे ना जिसकी क्या हद नहीं है होप सो समझा गया होगा क्या करना है जा पे तीन दिन है वापे दो दिन पढ़ाई करनी है ठीक है एक दिन MCQs करना है अराम से करना है यदि टाइम बच जाता है रवीजन करनी है कुछ भी करना है जो आपको अच्छा लगे वो करो परंतु जो बोल दिया उत्ता ही करो दो दिन उसको पकड़ के बैठ जाओ और एक दिन उसको सब खैंच के रगड़ दो बसकले MCQs आपको MCQs में तो म परतीसत नहीं देती है आप सो परतीसत करना चाते हो 100% देना चाते हो उन्हों ता MCQs साथ लेके चलना और मैं आपको इसी लिए MCQs हमेशा बताता हूं भारत का भुगोल भारत का भुगोलिक आर्थिक आवस्ता मतलब यह आपका जो टोपिक है ना यह आपका लगबग चीज बोल के मैं आपका टाइम वेस्ट नहीं करूँगा देख ले ना पीडियाप में सर ने तीन दिन काया आपको तीन दिन लेके चलने दो दिन उसको खतम करने बहुतिक दसाओं जो है वो आपका दो दिन में खतम हो जाएंगी इससे ज्यादा कर समय नहीं लगेगा हो सक चार दिन में इस चीज को खतम करते हैं अच्छा अब अपने बात करें सर राजिस्तान वो गोल में प्राइक संसादन में यदि कुछ चेंजी जा जा जाएं ठीक है चेंजी कैसे कुछ उन्होंने एक्ष्टरा पूछ लिया लगबग इसमें क्या बचा है बोतिक परदेश बचे हैं और क्या अवस्ता बची है बोतिक अवस्ता बची है जो भी है अब परिवेहन बचा है साइद इसमें और जल आगा जल में नदियां आएंगी नदियों को या कर लेना ठीक है और और ज्यादा कुछ लंबा जोड़ा नहीं है मतलब यदि आपका राजिस्तान जीके में यह पूरे का पूरा टोपिक दे रेते हैं इनको छोड़के आप एक मन्त के अंदर-अंदर खतम करते होंगे एक मन्त के आपके जित्ते चेंजी होगे वह याद र से 20 दिन के अंदर-अंदर खतम करते होगे आप इसको ठीक है पहली बात चेंजी होगे नहीं इसमें कोई चेंजी होते है यदि पूरे का पूरा राजिस्तान गियोग्राफिय उठाके एक मन्त में आप इस चीज को कवर कर लोगे और यदि जिस वक्त आपका स्लेबस बहुत ज़्यादा कुछ नहीं दिया राजिस्तान के किसान और जन जाती अंदोलन दो दिन में खतम हो जाता है ठीक है बिजोलियां अंदोलन वगरे यह सब कुछ आपका दो दिन के अंदर दो फिनिस हो जाएगा एक दिन किसान मुमल की बुक आपको बता रहे और कोई बुक में अच्छे की कर्यानती के बारे में बात करूंगा मैं थी करेंद है ठीक है 5-6 चावनिया है उसमें भी बड़े गिने चुने प्रसंद है मैं अभी दिरे दिरे मैं इस चीज में इनवोल्व हो के आपको सारे का सारा कुछ कैद बता दूगा कि यार ये चीज पढ़ लो आपके लिए पहुत होगी एक दिन कर लिया और एक दिन दो प्रजा मंडल ऐसे है एक तो बिकाने एक प्रजा मंडल हो रहा है प्रजा मंडल के प्रसंद नहीं आया था प्रण्तु रिस्क नहीं लेकर चल सकते हैं ये विकैंसी बार-बार नहीं आएगी, इसलिए कुछ भी नहीं छोड़ना है, एक दिन में प्रजा मंदल याद हो जाएगा, उसकी स्थापना कहा हुई और कब हुई ये याद रख रहे न, ये भी कुछ ऐसा टोपी है जिसको आप 5-10 मिनट डेली पढ़ोगे न, तब ही यहां जाके अपने फर्ज जाते हैं, देखो मैं जो चीज वास्तविक में है, वो वास्तव में है, मैं आपको सिद्धी सिद्धी बात कहता हूँ, यहां जाके अपने फर्ज जाएंगे, अपने को दो मन्त चाहिए होंगे, राजिस्तान का इतिहास पूरा करते करते हैं, य लेनी अबी तार लुम्हारлам ऐसा नाइन? उससे तीन चार्मीन आपको डिये जाएंगे यहां एक मात्र ऐसा सबजेक्ट है. रजिस्तार हिष्ट्री जहा इसलिए पहले ही लगजाओगे तो आपका बला हो जाएगा अधर भाई या आप तो बहुत आनबर हो ते हो कोई चक्कत नहीं है इंडियान जी के बहुत रेर चांस सिजा कोई चेंजिंज होंगे ठेक है ये ना ये मतलब हो मैं आपको इनको मैं बोर्ड वालों को क्या तो गालिया निकालो अब मैं थोड़ा टीचर वाले उसमें हूँ मैंने तो इनको ना गले निकालता आपके जावने एक लाइन दे देते हैं बारते इतियास की महतरपुन घटनाई है मैं सास दे दिया मद्याकाल इन भारत सारे का सारा रगड़ दिया इसमें मोर्याकाल गुप्तकाल ये सारे का सारा इसमें आ गया अब बताओ क्या आप मतलब एक लाइन और किता बड़ा हिस्टरी का टोपिक दे दिया तो समझ देख के अराम से करना मद्याकाल इन भारत आपको सारे का सारा पढ़ना पढ़ेगा क्योंकि सासक आजबी है ठीक है और उसके बार में महतपून घटनाओं में आप जब देखो महतपून घटनाओं युद्ध बगएरा होते हैं जब आप सासक पढ़ोगे तब आपको युद्ध पढ़ने पढ़ेगे गुप्त वह मोर्यकाल भी आपको साथ की साथ पढ़ना पढ़ेगा थोड़ा सा लंबा टोपिक है आठ नो दस दिन में हो जाएगा इन देप्थ मत पढ़ना अराम से पढ़ना उपर उपर से पढ़ लेना बहुत होगा दस दिन दे रहा हूं साथ आठ दिन करना दो दिन के कि अब आप कोगे इसमें किए चेंजिज नहीं है बाई कोई चेंज जीज नहीं है बच क्या गया हिंद और यहां पर क्या बच गया इदर दिच्ची आप देखोगे तो यह गवर्नर जेंदर एस्ट इंडिया कंपनी वगरा बच गया वह भी कोई इंपोर्डन नहीं है ठी सिर्फ राजिस्तान माले में होगे अठारा सो स्तावन का प्रथम काता संग्राम सवतंतरता संग्राम आएगा और राजिस्तान राजिस्तान अपने वहां कर लेंगे भारत का पढ़ना एक दिन में खतम कर दोगे ठीक है एक दिन से ज्यादा का तोफिक नहीं है यह यह मैंने मरलब पड़ा हुआ है तो इससे ज़्यादा और एक दिन आप एम सी कुज में दे देना एम सी कुज बड़े लिमिटेड है इसके बहुत ज़्यादा एम सी कुज नहीं है तो इसलिए आपका असानित हो जाएगा राष्ट्रिय अंदोलन मैतपूर नेता है समाजी के ठाइब 감사 नेता है तो ज़्यादा के दीन पार मातपा गंदी जी और एम राष्ट्रिय अंदोलन के बारे में भी आपको दो दिन बहुत थैं दो दिन के अंदर मैंसको खत्म ख़त्म करतोगे अराम से दीरे दीरे पड़ेंगे कोई जाड़ा दिन के कवर नहीं कर रहे हैं यहां पर देखो किते दिनों में तीन पांच छे साथ साथ दिन के अंदर यह टोपिक कवर हो जाएगा तो सिब सत्रा दिन और यहां देख लो दस और नो एकिस दिन के अंदर यह टोपिक कवर हो जाएगा 120 दिन है बड़ा मैंने एक एक दिन एक एक बात अब मैं कैलकुलेशन नहीं करूँगा कि यह लोग 120 दिन पूरे होगे नहीं ऐसा नहीं करूँगा मैं मैं जो कर रहा हूँ वह बात सिर लेना मैंने जित्ता भी यह आपका लगबग 112-113 दिन का स्लेवस है ठीक है पूरा पूरा 112-113 दिन का मैंने एक एक दिन गिना हुआ है तो उस चीज़ के आप टैंसे मत लेना अब साब एक टोपिक दिया गया था राजिस्तान सहित्या है कला एवं संस्कृति वह है तो एक टोपिक है मेरे पास अभी स्लेवस ओपन है क्या हाँ कुल जा सिम सिम नहीं कुल गया कहा है तो एक सेकेंट यार एक सेकेंट थोड़ा से सबर रहत हो सबर का फलम बिठा होता है यह यह इक टोपिक देख रहे हो ये राजिस्तान साहित्या कल्हा एम संस्क्रिती तीसरे नमबर ये उन्हें आधा गौके दिश्च्रारा सरह啦 परंतू ये इत्ञा बड़ा बंब है जो मतलब पूरा पूरा कोछ चुडाके जा सकता है है तो ये एक एक लाइन परंतू ये एक लाइन ना बड़े बड़ों को ना ऐसे कानू के आत लगवा देती है इसके लिए एक सफिसेंट प्लैन है मेरे पास ठीक है एक बड़ा सफिसेंट प्लैन है फालतु की बात नहीं करूँगा इसके बारे में ये सब टोपिक है ये सब टोपिक है राजिस्तान जैयन के ये जो मैं टोपिक उठाई है ये है राजिस्तान जैयन के आपको गयर आप बार बार क्यों राजिस्तान जैयन का एक्जाम की बात करे हो राजिस्तान चैन वोड ने मतर एक मतर टेकनिकल एक्जाम करवाया वो राज के लिए याद कर लेना यह सब भी याद करने वाली बात है मैं बदाता हूँ क्या करना है मैंने आपके लिए क्या प्लैन किया है इसके लिए मैं इसको एरेज कर रहा हूँ मैंने लिखा नहीं है मैंने लिखना नहीं है इसका एक कारण है मैंने इसके लिए प्लैन किया, आप दिन में न, 30 मिनिटे इसको रोज रिवाइज करो, बस, दिन में मैं अग्गे जलके बात करूंगा, इसके बारे में पर्टिकुलर एक एक पोइंट उठा के बात करेंगे अपने, मैं जो बात कर रहा हूं, उसके बारे में ध्यान देना, डेली एक तोपिक उठा लो, एक किला उठा लिए, किलो में अपनोंने सारे के सारे किलों के बारे में, एक एक आद्धा गंटा, 45 मिनिट, बहुत है, यदि आप 120 दिन, 4 मन्त, यदि आप इस चीज़ को पढ़ देते हो, डेली आद्धा गंटा, आप कहेंगे, सर हमें तो इ दिन में दो गंटे पढ़ोगे ना, तब जाके आपको यह याद होता है, और तब भी नहीं याद होता कड़ा संस्क्रिति इतनी बड़ा इतना बड़ा टोपिक है आपने लिए, परंतु अपने से इन डेप्थ नहीं पुछा जाएगा, जादा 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 देखो, अग आपकी पार ही बड़ेगी है, तोपिक आप फिर आखरी में यदि जोड़ दिया, तो आपको इसको छोड़ के जाना पड़ेगा, इसलिए आज से पकड़ना जुरूरी है, मैं एनलाइज करके बैठा हूँ, अच्छे से आपको बाते बता रहा हूँ, यदि बोड़ वालों को पूरा ऐसे डिफाइन करके एक टोपिक पकड़ा दिया, आपके हाथ में साब येलो टोपिक, आप नहीं बच सकोगे इस चीज़ से, मैं बार बार वह बात कहा रहा हूँ, तीस मिनट डेली बढ़ लो, डोज लेलो, डेली बहुत होगा, इस से ज्यादा जुरत नहीं है, साब फिजिक्स, बहुत सी कहती हैं कि इसको साइब, इतना कुछ ही कहती है, फिजिक्स की बात करता हूँ, मैं, विदुद धारा वगएरा दो दिन बहुत है, मैं बात कर रहा हूँ, लिखने को मैं नहीं समय दे रहा हूँ, मैं पढ़ने का समय दे रहा हूँ, दो दिन कि याद करने के लिए बैठोगे उसको लिखने के लिए बैठोगे यदि उसको आपने यह गिन लिया कि मैंने आज पढ़ लिया आप से बड़ा महामुरक इंसान कोई नहीं है इस दुनिया में मैं बार बार यह कह रहा हूँ हो सकता है मेरे सब्द आपको गरत लग रहे हो पर आज मैं फुल को फिड़ा सब्सक्राइब प्रदूसन और उनका देनिक जीवन में प्रभाब ऐसे एक दिन का टोपिक है पर आप तीन दिन इसको लेके चलो अंत्रिक स्वे सुचना प्रद्योगी की ठीक है दो दिन के टोपिक में हो जाएगा मैं तब उने विसकार विसका यह को आप को याद नहीं होगी कही ना कहीं आपको इसका डेलि डोस चाहिए तो आपको डेली डोस को अब को को रिवाइज करना होगा यदि आपको इस चीज में प्रफेक्टों ने यदि एक्जाम पास करना है फालत भी बात नहीं कर रहा हूँ सड़क दुरगटना वैं उसके प्रात्मिक उप्चार मोटर विकल सबस्पेक्टों सोरी मोटर विकल मोटर विकल एक्ट में आपको यह चीज़े सभी लिखित मिल जाती है कि यदि किसी इंसान के एक्सिनेंट हो जाते तब आपका सबसे पहले करतविया क्या बनता है वो सब पाते उसमें लिखे हुई है कमेश्ट्री सेम सीन है ठीक है तीन दिन इसको दे लिए और इसको डेली ही करना पड़ेगा दातू है दातूर उसके योगी को आप डेली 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 पांच-पांच-दस-दस मिनिट पड़ोगे आपको याद हो जाएंगे यह ऐसी और इसको डेली डोस के रूप में लेना चाहिए परंतो यह फिर भी आपको याद हो जाएगा एक दो बार आप रिविजन कर लोगे आप परफेक्ट हो जाओगे इसमें विटामीन डेली याद कर लेना विटामीन से कैसे चीज़े जो आपको डेली याद करनी ही पंदरह से बीच दिन के बार में वीटामीन साब की खतम हो जाएगी फिर एक मिने बाद में फिर उठा लेना फिर इसको रिविजन कर लेना यह जो फैट प्रोटीन और वसा सुरी वसा का फैट प्रोटीन और कार्बोहईड्रेट इन सब के बारे में आप दो दिन मैक्स है जा अधान हो जाएगा आर से वी यह सब कुछ तो असानी से एक बड़ा सिंपली वेसे आपको प्लान दे रहा हूं हो सकता है मेरी वीडियो लंबी लग रही हो अब मैं बात करूँ हां हिंदी के बारे में मैंने आपको मैंने अच्छे से बड़े अच्छे सफिसेंट प्लान से इसको बना के लिए किया हूं आपके सामने खालतु की बात नहीं कर रहा हूं मैं फिर कह रहा हूं आपको यह लगे सर्फालतु की बात कर रहा है नहीं असानी है हिंदी हिंदी को मैंने क्या किया दो इसो में बाढ़ दिया पहला इसा तो जिसको आपको समझना और याद करना पड़ेगा और दूसरा इसा जिसको आपको अरटना अरटना पड़ेगा ठीक है? दो इसो में हिंदी वे इंग्लीज को मैंने बाड़ दिया, बहुत मैनत किया यार मैंने इस वीडियो के लिए बहुत मैनत किया हिंदी और इंग्लीज को मैंने दो इस सोब बाड़ दिया, जहां आपको समझना पड़ेगा, उसको याद करना पड़ेगा उसके प्रसंद करने पड़ेंगे और दूसरा इसा वो होगा जहां पे आप उस चीज़ को जहां आपको रटना ही पड़ेगा डिली आपको डिली आपको रटना पड़ेगा अच्छा, मैंने लिख रखा है मैंने कुछ बाते लिख रखा है एक बात या रखना कुछ बाते मैं इसमें आड़ाउंट कर देता हूँ यह सब आपके सामने है इत्ते दिन का प्लैन है आपको पता है क्या करना है कि आपको एक एक दिन सभी में से दो दो दिन जिसमें ज़्यादा टाइम है उसमें दो दो दिन संगया से तक का तीन तीन दिन इसको भी आप दे दिन..? ठीक है कारन है अब आपको गया हए रही है तो हमारे Tomorrow है inner Sment प्रन्तु आपके सभी में मतलब एक प्रेखăn इत guns रेत्व आपके स्लाइबम यह बहुत अब आपके स्लेविक रिखे पहचान करने की योग यह था, मैंने वो सायद दिखा नहीं है, ठीक है, असुद्यों की पहचान, पहचान करने की योग यह था, ठीक है, असुद्यों कब आपको पता लगेगी जब आपको ये सारे के सारे टोपिक आते होंगे, इसके साथ आपको सबी टोपिक आते होंगे, तब ही आप सुद्धिया निकाल सकते हो इतनी बात या रखना रटने वाली चीज है रटता मात इतनी सी बात है क्या सब्ध यूगम समाना अर्थक भोदक सब्ध प्राइवार्ची विप्रिता अर्थक सब्ध परिवैंस मंदी अग्रेजी सब्धावली यह आपको मोटर भी क से आपके जाना है इसको रट लेना इंदी के लिए सेम सीन है हिंदी के लिए मैंने लिख रखा है इसमें कहीं ना कहीं यह को प्रोनाउन के ब़रब अड़ेक्टिव और प्लस एड़वर्ग यह टोपिक है ना इनको साथ में लेके चलना ताकि आप क्रेक्शन कर सको असुद्धिया निकाल सको और यह सारे जो टोपिक हैं यह सब आपको रटने है रटा मार इतना पड़ेगा इतना बात आपको समझागी होगी सिद्धा आपक और सेंटर मोटर विक्र रूल अब बात रहें कि टेक्निकल का तो आपने बताएं नहीं टेक्निकल अपने को छै मंत लग जाएंगे अराम से ठीक है एक सब्सक्राइब यह हाँ हाँ टेक्निकल को छै मत लग जाएंगे मैं उसके बारे में डिसकस नहीं करूँँगी वो चीज मैं बढ़ा रहा हूँ मैं आपको उसके लिए समय दे रहा हूँ मुझे पता है वो चीज आप कैसे कर सकते हैं और कैसे आपको करनी है उसब्सक्राइब बात करूँग अच्छा रही बात Hindi English की Hindi English में जो syllabus है उससे ज्यादा syllabus आपको नहीं पुछा जाएगा उसमें कोई भी changes नहीं होगे हो सकता है syllabus कम हो जाए पर पर परन्तों इससे ज्यादा नहीं होगा टेक्निकल दो हिस्सों में बटा हुआ है एक motor vehicle actor, center motor vehicle rule ठीक है ये दो इसों में बटा हुआ है टेक्निकल और एक जो अपना फ्रेंड है या ब्रांच का है दूसरा ये चीज़ है अब मैं बात करता हूँ एक एक करके अब करते हैं मुद्दे वाली बात की सर अपने हमारे लिए क्या टाइम टेबल निकाल के रखा है पहली बात तो आपको क्लियर होगी होगी कि यदि सर मैंने लिख रखा है वर्ट अबाउट इस स्लेवर्स चेंज कि मतलब अगर स्लेवर्स चेंज होगा क्या होगा कितड़ सद्रेइबस चेंज हो सकता है मैंने बता दिया आप की यदी आपका स्रेइबस चेंज होता है थे आप एक मंथ में उसको cover कर लोगे आपको जो मैंने बाते बताई है कि आप उस schedule करें जूए उन बात्तों से चलतेIES संडे का दिन ना जो आप अपना वह के-लिए निकाल के रखना ख़ाति बात मत कर देना कभी संडे को रेस्ट कर लो रेस्ट का समय आपके बाँ पूरी जिन्तिकी रहेगा सरकार आपको चुटी रेगी क्रशation के लिए कपर आप स्फ्राइड़ ए उसोरी एक दिन रिवीजन करो, खालतु की बात उसमें कोई नहीं आए, अराम से आपको मरलब सारा कुछ आप अराम से कर सकते हो, जो अपने टाइम टेबल बनाएंगे, उसमें संडे आपको रिवीजन के दिन के दिन के लिए छोड़ दिया जाएगा, कि आप संडे को रिवीजन करो है दो दिन में तो आप दो दिन में राष्ट्रपती खतम करके फैंक दोगे उस चीज अगे यदि आप उस अकोडिंग चलोते तो आप अच्छे से वो चीज कवर कर लोगे अब रही बात अब मैं करता हूं प्लैन पे जर मैंने खाना खागे बैट दो मुझे इसके डगार आते हैं न चार और चार गंटे वालों के लिए मैंने लिख रखे हैं यह देखो मैंने लिख रखे हैं ठीक है क्योंकि ऐसे तो प्लैन बनते नहीं है चार गंटे वालों के लिए क्या आप लैन है मेरे पास चार गंटे वालों के लिए सबसे बहले देखो जीके मैं आप भी बताता हूँ कैसे जीके को आपको बढ़ना है एक आवर उसके बाद मैं बात करूँ लैंगवेज लैंगवेज में हिंदी-उंगलेश दौनं है हैं मैं बात कर लेता हूँ अच्छा-into-yess मैंने 60-70 दिन के लिए आपको दौनको दिया है ठीक है ये बात यार रखना 60 दिन आप इंगलीश पढ़ोगे साथ दिन आप लिए बढ़ोगे बीज में आप आप रिवीजन करते रहा ना टाइम निकाल के एक गंटा नहीं करोगे तो फर्स जाओगे पेपर पे मतलब ऐसी तैसी हो जाएगी सारे पेपर के अंतर ऐसी तरह सब तो नहीं है ना अच्छा एक मतलब यह तो ना चार गंटे वारा तो मुझे समझ ही नहीं आया तदा मुझे समझ ही नहीं आया यह चार गंटे सबसे ज्यादा वोट मुझे ऐसा लगता है दो गंटी के रहे मुझे प्लान में क्या देता आपको मैं अद्धा गंटा जी कि बढ़े लेना अद्धा गंटा यह बात कर ओर ओं तो थोड़ा सा सीरियस हो जाओ मजाक साथा जाओ चार कि याद करने को मैं इस स्लेबस में जोड रहा हूं लिखने को नहीं जोड रहा में एक बात सुन ले ना यह हाँ जोड़े हैं दाला कि यह ना हो जाए उस्ताथ कि आप बाहत में यह कह रहे हो कि यार यह तो मेरे टाइम डेबल का अगोड़िक हुआ नी बिल्कुल भी नहीं ह पढ़ो ठीक है डूटी में लिखने वाला काम करो मैंने लोको पाइलिट का एक्जाम दिया था पांच या छे नमपर से जाहर में रह गया था क्योंकि मैंने राजिस्तान बर देदा मुझे यह ता मैं जोब करता हूं का मेरा स्लेक्शन हो का पहला पेपर भगवान की किर पास पूरा पूरा क्या कंप्लीट हो गया पास आउट हो गया था साइकंड पेपर में बाहर हो गया था तब मेरा मैं पढ़ने में इतना अच्छा नहीं हूं मैं पहले ही सिद्धी सी बात कर रहा हूं ठीक है मैंने मैंने अपना सड्यूल अप पूरा चेंज करता हूं अब मैं अलग वे से अलग तरीक्य से अपने आपको पूरा चेज़ करने के बाद अब मैं पढ़ाई कर रहा हूं तो मुझे अपने आप में सैडिस्फेक्शन है कि मैं अच्छे पढ़ रहा हूं परंतो इस बार यदी पेपर आएगा तो इस बार अपने पका पास करके हैं इस बार कोई एक्जाम नहीं चोड़ेंगे हाँ तो इसलिए कंपनी में समय मिल जाता है आपको यदी आपकी पढ़ने की इच्छा है तो तीन चीजे होगी हैं जीके के लिए आप एक गंटा निकाल दो इनफ है सफिसेंट है एक गंटा दे ली पढ़ लोगे उससे अगले दिन नैश्ट दे एक गंटा आप एमसी की कर लोगे यह लैंग्वेज में आप क्या कर सकते हो ना लैंग्वेज में आप 30-30 मिनिट में ब ठीक है क्योंकि मुझे लगता है यदि आप एक गंटा पढ़ोगे और एक गंटा ही उसको रटो गया पैंतालिस मिनटा अप रटोगे तब ही आपके लिए सफिस्टेंट होगा प्रन्तु आप चार गंटे के लिए कह रहे हैं तो मैं चार गंटा के कोडिंग बता रहा हूं चेल एक गंटा ऑब या title करो ना करो ठीक है अब वह आपकी मर्जीा है इस आगे बात करहों उससे आगे कला संस्क्रिति कला संस्क्रिती को 30 मिणिट तो आपको देने ही पढेंगेगे बेली डोज के तोर रुपे आपको कळा सेंस्क्रिटिए अधिये के लिए पुड़ना बहुत सारे बिच्चे औभजाइंगे कि सर और गंटा बहुत हूँ था पर बहुत हुटा है यदि आप की याद रखने की समता है तो आप कला स्थलिटिए अधि गंटा बोड़ने बहुत हुट था है वीटामीन और दातु ऐधातु वह दहली पंद्रा मिनिट आप कर लोगे तो बहुत हैं ततर अभी आर्ट चार गंटे पंद्रा मिनिट और बात अपनी हो चकी उस्के आपकी गन्सराँ बात इसे Gabe सभी से नहीं है ना फिर बार बार बात कर हो प्र आपने बोला है मैंने Color प्लैन बता तिया टेक्निकल एक गंटा पड़ो जिसमें MCQs भी कर लो जिसमें याद भी कर लो कर सकते हो तो कला संस्क्रीटी छोड़ना मत यह थी आप सोचोगे कि मैं कला संस्क्रीटी का समय लैंग्वेस्ट को दे दूँआ तो आप फिर बेवकुफी करोगे बहुत बड़ी बेवकुफी करोगे कला संस्क्रीटी पैदलत लेके चला लोगे तो आप बज़ जाओगे नितो आप बहुत बुरे फस होगे मोटरविकल एक्टो सेंटर मोटरविकल रूल मैंने 2013 का पेपर देखा था बहुत ज्यादा डैफ्ट में नहीं पुछा जाएगा बहुत बेसिक पुछा जाएगा एक मन्त ज्यादा से ज्यादा तेड़ मन्त ज्यादा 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 दो मन्त तीक है इस से ज्यादा न क्रंट फेर किया जो अपने को देर लीजार को जब आपका हॉगा झाल करें एक मनत पहले तीन मनथ पुराने लिए एक मंत पहले और तीन मन्त पुराने आप आप इस चीज़ को कवर कर लोगे आप लिए बहुत हो का ठीक है इससे ज्यादा आप उन्हक Please आप पूछ लेगा कोई बात नहीं एक दो नंबर चले जाएंगे मात्ता नहीं दिमाग का दहीं नहीं करना कहीं पे भी अपने को चार गंटे वालों के लिए प्लैन समझा गया अब मैं बात करता हूँ छै गंटे वालों के लिए थे अब हमें तो 6 गंटे के लिए प्लैन बता दो शै गंटे वालों के लिए ओपने बात किरेंगे GK की एक जनरल साइंस जो डिल्ली अपने डोज बाली है कelḥ और संसक्रिफिक बात करेंगे उससे आग़े मैं बात करूँआ लेंगवेज तकी उससे आगे मैं बात करूँआं technical की और उससे आगे मैं बात करूँआ motor vehicle act और central motor vehicle rule की इतनी बात मैं करता हूँ देखो जीके जो है वो आप अब आपके पस time है तो देड़ घंटा आप जीके को दे सकते हो daily बहुत समय होता है देड़ गंटा यदि आपको पढ़ने का सही तरीका पता है तो आप देड़ गंटे में अराम से पढ़ सकते हो जनरल साइंस 20 मिनिट मैं इसमें भी 20 मिनिट रख रहा हूं बहुत होते हैं यदि आप 4 मिने लगाता है 20-20 मिनिट आप डेली निकाल कि अपने विसकार विटामिन्स वगरे याद करते हो तो बहुत समय आपको दे दिया कला संस्कृति यहां भी 30 मिनिट के लिए रख रहा हूं क्योंकि फसना मत दिमाग का दही मत करना अराम से पढ़ना कला संस्कृति को ज़्यादा गबराने की जुरत निया तब ही आपको डेली कहा है मैंने यदी आप एक्जाम के पास में पढ़ोगे आपसा धिमाग का ऐसा चक्रा गुमेगा ना तो आपको समझ ही नहीं आएगा यार यह क्या हो गया हमारे साथ और वहीं आप जाके फ़च्च जाओगे आपको समझ ही नहीं आएगा कि मैं क्या पढ़ू और क्या चोडू तब आप पताय क्या करूगे तब आप जो बच्चे भी खैँर ہیں notification का मैं बस उनको क्या ही बहुलू तब आप पताय क्या करूगे तब आप यह सुचोगे यार ये पढ़ू और ये छोड़ू परन्तु यदि आप अभी वाले प्लैन के चलोगे ना तो आप ये कोगे ये मैंने पढ़ लिया और ये मैंने नहीं पढ़ा आप मैं ये पढ़ूगा समझे दोनों का डिफ्रेंस पता लग रहा है आपको यदि आपने नोटिफिकेशन का तो आप क्या कोगे मैंने ये पद लिया है और यह बच गया अब मैं इसे पढ़ूगा दोनोंगा डिफारइंस सोचלא कि इतना बड़ा है से चीज़ को दिमाग में सोच के देख लेना क्या क्या इन दोनों में परिवा मघ इतना बड़ा डिफ्रेंस हैं में मैं इसमें आपको दे रहा हूं एक आवर तो याद करने के लिए प्लास 45 क्या कर सकते हो उसका थोड़ा सा प्लान ब्फा देता हूं पेज़ डिसाइड कर लो आपको मैंने आज की दिन में मुहावरे र append और प्रायभाची समत के दो पेज़ खतम करने दो दो छै पेज मेरे को खतम करने यह इस according भी पढ़ सकते हूं आपको जो अच्छा लगए आप पढ़ो अच्छा अगे मैं बात करूं इसको मैं दे रहा हूं एक गंटा वन पुन गंटालेश पावर जहां पे आप इस चीज को क्या कर सकते हो प्लस आप क्या कर सकते हो आप के लिए अच्छा रहेगा नहीं तो वीकेंड में करोगे तब भी अच्छा रहेगा पर आपके पास क्यूसरी चीज़ों का बर्डन होगा तो इसलिए आप क्या करना डेली के डेली क्या एम सी मिन्सक करते रहना एा मोट noodle करूं सेंटर मोट fibre कर रूल की मैं बात करूं तो थी गोञए नहीं हुआ ुप लिए अच्छा आट गंटे का 50 यह लिकलत i اम बात करता हूं उन बच्छों के प्लान का हमें हमें बता दो कि आठ गंटे के लिए हम क्या पड़े वही सब कुछ देखो मोटा मोटा लिख देता हूं मेरे को लगता है यह वीडियो लंबी न हो जाए जागा कलाव है संस्क्रित है ठीक है लेंगवेज भी लेंगवेज देती टैक्निकल आपको देडी है यह मोटोविकल एक्ट घेक है मोटविकल आपना रहाम से बढ़ता कोई जल्डवाजी मत करना चैप्टर सारे याद कर लेना, तेरा तोना जित्ते भी हैं, रूल सारे याद कर लेना, सेक्षन मत याद करना, मेन मेन सेक्षन याद करके रखना, जादा सेक्षन मत याद करना, वो याद होंगे भी नहीं, जित्ता मरजी पढ़ लो, एक बात याद रखना, मेरी जो पढ़ाई करने का त्राजों में पढ़ने का मिरा तरीका है, मैं क्या करता हूं나? मुझे लगता है ये चीज के बहाँ पे दूसरी चीज का भेते ज़ादा है मैं उस चीज को एक बार सैड में रग देता हूं जैसे कला संस्क्रीटी का मैंने स्टार्टीई में क्या का था आपको कला संस्क्रिति आप मत पढ़ना क्योंकि कला संस्क्रिति पढ़ना और पूरे की पूरी जीके पढ़ना एक बराबर है जित्ती जीजे आपको कला संस्क्रिति में याद करनी है वो बाकी सब आपको पूरी जीके में याद करनी है तो इसलिए वहां पांच नंबर के पिछे आप यहां के सत्तर असी नंबर खराब करूगे, ऐसा नहीं करना अपने को, कुछ चीज़े छोड़नी पड़ती है, परन्तु अपने कुछ भी नहीं छोड़ेंगे, कला संस्रीटी साथ मिले के चलेंगे, राजिफ्तान जायन का एक्जाम पगट लेना, मैं बार बार बात करेंगे, मैं बार बार बात करेंगे, आपने पट लिया तो आप पास हुजाओगे, सुरी जीके को मैं दे रहाँ, दो आवर. अच्छा अब वात या रखना कन्फ्यूज मन तो ना इसी जीके में अपने जनरल साइंस भी एड़ोन है याद रखना जनरल साइंस इसी में है आप जैसे जैसे आग्या आगे चलते जाओगे न या आपको क्या करना है जीके के अंदर पहले इंडियन पॉलिटी पढ़नी आ है फिर उसके बाद में जियोग्राफी राइस्ता जियोग्राफी इंडियन हिस्ट्री ऐसे इसे करके जब आप चलते जाओगे आपके वन टोटी देज तब ही पूरे होंगे यह जो मैं आपको 15 मिनिट का टाइम दे रहा हूं इसमें भी 15 मिनिट ही रखे है मैंने 15 मिनिट का कारणा है कि जदा अपने को बढ़र नहीं लेनी है इसके ओपर ज़्यादा यह लंबा चोड़ा है नहीं पंदरा मिन्ट जो आपको डेली पढ़ना है डेली में क्या है विटामीज दातु ए दातु उसके योगी एक और उसके बाद में अपने अविस्कार कला संस्क्रीटी को यहाँ पेंटालिस मिनट मिल चुके हैं लैंगवेज को मैंने क्या किया एक आवर पैंटालीस मिनट रट्टा मारने के लिए आपको दे दिया अदि आप संभत निए यहां दे जा रहे हैं 30 मिनट बहुत होंगे यह आपका मोटा मोटा सा प्लैन है जहां आपने मतलब आपको जिस भी एकोडिंग पड़ने आप जो बचा कहता है सर हमें बारा गट्टे का प्लैन चाहिए बारा गट्टे वालों के लिए मैं एक ही बात कहता हूं बहुत है इतना भी बड़न मतलो कि आप अपने आपको फिजिकली फिट ना रखता हूं आपको अपने चैस्ट का ध्यान रखना चाहिए यदि आपकी चैस्ट में बिल्कुल भी प्रोबलम मतलब वो फुलावट या मतलब मिजर्मेंट पूरी नहीं है प्लीज जिम जाना चालू करें करती यह पूसर लगाईए कुछ भी करिए चैस्ट का ध्यान रखिए यह ना हो कि आपने अपनी पड़ाई के चक्कर में अपने आपको खत्म कर लिए और बार में पता लगा कि जाला यहां या पेपर तो पास हो गया आप बार निकल गया ऐसा मत करना रुनिंग मत छोड़ है ज्यादा नहीं सो मिटर की या क्या पता लंबा लंबा भी करतें तो फीजी के लिए फिट होना बहुत जुरूरी होता आपके लिए अच्छा साब चार पांच प्रसंत हैं उनका आपको जवाब मिल गया होगा उन बच्चों के लिए जो हमें कहते हैं कि हम तो नोटिफि करोगे वही सब्सक्राइब करोगे तो नोटिफिकेशन का वेट करोगे वही सब्सक्राइब करोगे साब मैं यह पढ़ूंगा और यह चोड़ूंगा और जो बच्चे आज से ही क्यारी करने पर लगे हुए हैं वह नोटिफिकेशन आने के बाद क्या बोलेंगे मैं यह पढ़ चुका हूं और यह मैं अभी पढ़के पूरा करता हूँगा अब आप खुद सोच लो आप बोलेंस लेवल मतलों नहीं लो कुछ भी हो सकता है हुच भी हो सकता है यह हो सकता है चेंज होगा जो वो मैं आप से बात कर चुका हूँ आप एक या दो मन्त के अंदर उसको कम्पलीट करके फैंक दोगी इस्ती मेरी गरंटी है मैं जिस हिसाब के आप जिस हिसाब से आपको पढ़ने के लिए कह रहा हूँ अब भी मैं बाहर करता हूँ जो पिछे से एक दो दिन में अपने पास जो इल्चाम लग रहे थे ठीक है उसके बारे में डिसकस करता हूँ किसाब इस बंदे के पास नोट्स नहीं है कि मतलब नोट्स इनके पास नहीं है यह एक मेरी कोपी है पूरी की पूरी टेक्निकल की बरी विए पहले इत्ती सारी आखी तक यहां तक यह बरी विए जिसमें यह फाइरिंग ओडर बगारा लेख सकते हैं एक कोपी पिर मैं चाहता हूँ मैं देखो जदी कोई वक्ति अच्छा काम करता है ना तो उसके उपर लेम तो लगते हैं यह आगी त्योरी ओप मसीन की पूरी की पूरी बनी हुई ठीक है दो अरे तबार कहां हो अच्छा यह आगी तीसरी कोपी जिसमें मैंने वह कर रखा है एफ- इतने ही पेजिए त्रीक है किसे पेजियां मैं यह नहीं कहता है मैं कभी जूटने मूटता कितनी कोपी कि नोट्स मेरे पास रूप चायोग अच्छा जी फो मेरे पास क्या कि इसमें था एक अपने माटिरियल वाला था नहीर मैंने यह पद्यक बनाया थी एक ग्राइंडिंग और तू साथ ये है मेरे अब तक का मतलब एकटा किया इक पड़ाई मस कि मतलब किया हो परेंट परया है जाता हुआ है टिन से वित हुरां जाता हुए हतीy एक जाता हुए हर इक intuitive point of view से बनाया गया आरारवी जएकोडिंग मेरे एक कोड़ी लगी वह है जिसमें मेरे वार्व सुम सुम हो गया यह सब कुछ तो था पर उसमें क्या था तीन-चार मशीणिंग वगरा यह सब टोपिक का दोंधे वह लिखा नहीं वा था उस according मैंने अलग से बनाई तो किसमें RRBJN में मतलब railway JN में Rajatan JN का exam आया Rajatan JN में मेरे पास tom ने लिखी थी तो मैंने उस चीज़ के अलग से बनाई मेरे कहने का मकसद यह हर एक exam के लिए हर एक exam के लिए अपने पास क्या होता है कि हर एक topic हर एक syllabus अलग होता है आपने लिखा हुआ है आपके पास यह सब बना हुआ है फिर भी आप मुझसे बढ़ते हो हो सकता है किसी के बाद ना हो हो सकता है किसी के बाद बनाऊ कई हो का message जाता है हम यह सब कुछ पढ़ चुके है आपको नेया पुड़ा है यह नेया कुछ नहीं होता वहीं सब कुछ होता है पढ़ चुके हो अब आपका मेरे पास मैसी जाएगा सर मुझे नोट्स प्रवाइड कर दो क्योंकि मैं मोटर्विक्र सब इंस्पेक्टर की त्यारी कर रहा हूँ आपका मेरे में मैसी जाए की इसा को नहीं विश्वाly जाता में वीडियो बनाकी मतलब पूरे उसकी पूरा German palavra पेल सकता हूँ कोई प्रोब्लम वाली बात इतनी बात आपको क्लियर हो क्योंकि मैं दर्खो प्रोब्लम वाली बात नहीं इतनी बात आपको clear हो क्योंकि मैं जिको मैं बोलना नहीं जाता मैं चलो छोड़ो या छोड़ो वो वो वेक्ति मेरा जूनियर है मैं मैं नहीं बोलूँगा मुझे मुझे अच्छे नहीं फील हुथा जो मेरे पर blame लगाया गया था मैं उस blame का ही answer दे रहा हूँ, मैं उसके अलावा इस चीज़ के बारे में नहीं बोलूँगा, ठीक है? कि मेरे पास कुछ नहीं है, या मैं एक मुझए मारले तो मेरे पास कुछ नहीं है, मेरे पास कुछ भी नहीं है, मेरे पास ये भी नहीं लिखा हुआ. मैंनत करता हूँ मैंनत करता हूँ पांच-पांच-छै-छै गंटे पढ़ता हूँ आपको एक क्लास देने के लिए अगर आपको क्लास पर कोई कमी मिलती है तब आप उस पर ब्लेम लगा सकते हूँ अधर वाई आप आप तो ये वही बात ना यदि कोई इनसान अच्छा करता है तो उसके विरुद्ध बहुत सारी लोग होते हैं इतनी बात अपने होगी है अब मैं बात करता हूँ पेड़ कोर्से की सब आपने तो कहा था कि मैं तो हरी में बढाऊंगा आपने तो पेड़ कोर्से क्यों लॉंच करती है आप तो यार मतलब दोखा कर गये हैं मरसा कु तो कोई बात नहीं हाँ तो साब आपने कहा था कि आप तो फ्री में बढ़ाएंगे आपने पेड़ कोर्सी लॉंच कर दिये परस्नल गाइडेंस के नाम पर ये क्या कर दिया इसा क्यों करता है पहली बात सिक फैमिली से बिलून करता हूँ मैं अपनी जुवान पे रहने वाला बंदा हूँ ठीक है जुवान से बड़ा कुछ भी नहीं होता मेरे मेरे पुर्णोगी उते फ्री की बाट कही थी फ्री आपको बढ़ा रहा हूँ एक भी पैसा नहीं लगने दिदा ठीक है एक भी पैसा किसी से ले नहीं रहा हूँ लाश तक आपको फ्री में बढ़ाँगा जब तक आपका एक्जाम नहीं हो जाता आपका जब तक स्लेबस पूरा नहीं हो जाकता तब तक मेरा फ्री में आपको ये कोर्स अविलेबल मिल जाएगा अब क्या सीन है मैं पेडल कोर्सिज के बारे में क्यों लौंच कर रहा हूं मैंने सिर्फ आपस एक एडवाइस ली थी ठीक है हाँ एप्लीकेशन और या तादा एप्लीकेशन अरे मैं अच्छे मूड में हूँ आज बहुत अच्छे मूड में एप्लीकेशन पचास हजार रुपेशन बनवाई है मैंने बिल्कुल बनवाई है सत्तरा सो सत्तर रुपेशन में वो भी कैसे मेरे पास पैसे बचे हुए पड़े थे तो मैंने एप्लीकेशन बनवा ली किसलिए कि बाई मैं ना पेड तो मैं टेक्ट सीरीज बगारा आपको एविलेबल करवा सकूँ ठीक है बहुत सारे बच्चे होंगे यार आप ना मेरी बात सुनो जो ये फ्री का राग अलपरे हो आपको फ्री में सब कुछ मिलेगा जो मुझे गहारे हैं आप पेड बगारा मेरे वृद्ध जो भी बोलते हैं मैं उनकी बात कर रहा हूँ बहुतों ने मेरे पास मैसेज सबका धन्यावाद है जो जोने का सरा आप इनकी बात में सुन ली हैं उन सबका धन्यावाद जोने मुझे ये भी का सरा वो इंटरनेट लगवा देते हैं मैंने उनको साफ बना कर दिया करके खाने वाला इंसान हूँ मैं ठीक है कुछ दूंगा तो आप से पैसे लोगा दर मेरे पैसे कमाई का कोई मतलब नहीं है मुझे यह है कि मेरे पैसे थोड़ा मोटा मुझे खर्चा मिलता रहे जो मेरे मैं लगा के और अपना थोड़ा जो मतलब अच्छा अपना एक स्टूडियो वगारा दो चार चीजे लाने वाले वह लेग क्या सको जो मेरे को यह बलेम लगा रहे है कि आप परसनल गैडनस के नाम पर आपकी चल रही है यूटूब के ओपर एक भी पैसा किसी का मुझे नि लगता लग रहा होगा किसीने प्रीमियम मेंबर्शिप ले रख्यों कि यूट्यूब की तो वो यूट्यूब को दे रहा है मुझे ली दे रहा हूँ फ्री में बढ़ा रहा हूँ कोई दिक्कत नहीं है मेरे को मज़ा नहीं आता जब कोई मुझे रस्पोंस नहीं देता इसलिए मनें बंद कर दिए और मैं वह अपने स्टार्ड करेंगे इसमें इसके अंदर अपने अप्लिकेशन के अंदर अच्छा जी अब आप कोगे साब आप लोगों में और जो अधर लोग जो हैं उनमें क् सब्सक्राइब करें मेरा प्लैन फिर्फ इत्ता ही है कि पंदरा सो से थारा सो के बीच में आपको टेक्निकल की क्लासिज मैं अविलेबल करवा दूँगा इससे मेरा खर्चा निकल जाएगा मेरे को थोड़ा दो चर्क चीज़ लेकिया नहीं वह मैं ले आऊंगा इंकम और सबी को चाहिए होता है आपके सामने साथ साथ मैं बैठाओं ठीक है आपको डेमो क्लासिज की तरत नहीं है जिसको यूट्यूब पे क्लासिज अच्छी लगेंगी ठीक है उसको वहाँ पर उब्यस्पी बात है आपको जादे मिलेगा कम तो मिलेगा नहीं अब मैं बात तो आप सारी चीचे के लिए करता हूँ ताकि मुझे पेन फीचर कोई बलेम न लगे यह चोटी मोटी बाते जो करता है ना मुझे पसंद नहीं है वह वेक्तिवास्त में पसंद नहीं है विखुले खुला दिल वाला इन्सान जब यह बाते देखता है तो उसको अच्छा हां तो तो अभी क्या है पेड और सिझ में लोंच करूं गा अभी मेरा कुछ अदर वी प्लाइन एक तो मेरा प्लाइन सीडिski एक सारी तैस्ट सीरिज पूरा एक ایک । टोपिक अठा ताकि उसकी टेस्ट बना के दूँ ठीक है उसके बाद में पीडियाइफ नोडस सब कुछ आपको एविलेबल कर दूँ एक मैं क्या क्याता हूँ एक क्लासिज पलस यह सारा कुछ दे दूँ आप मुझे अडवाईज दे देना कि क्या आप क्या चाहते हो कि आप चाहते हूँ इसका मैं प्राइज मर्लो jump के बैटाँँ उठाणाई सूल लम सर्थ मैं अजार रूपियेμέ मेझे हाट सू यहां नो सो में अब आपके ज़्यादा लगेँटू अब इसको मैं क्या आठ सू नो सो में आपको आपको यूट्यूप से पढ़िए आपको आदे प्राइज में अपने पड़िए ना उससे बाहर नीप नहीं प्रसंद जाने दूंगा इत्तpy अपन है ठीक है mcq जो आपको मिल जाएंगे फिर उसके बाद में आपका टेश्ट हो जाएगा टेस्ट में आपका टेश्ट का टेस्ट हो जाएगा फिर क्या है आपको PDF मिल जाएगी और notes वगारा सब आपको वहां पी मिल जाएंगे जहां पे अपने half of rate मतलब इसके जहां पे अपने classically वगारा इसके half of rate पे आपको यह सब कुछ मैं available करवाने के लिए ready हूँ जो भी आप कोगे जैसा भी आप कोगे ज़िए आपको लगता है कि साभी आठ सो नो सो भी जादा है तो यह प्लीज यह डदा इत्ता तो आप करी सकते हो यह दूसरे बंदे जब आप से चार जार पांच जार पिया सिर्फ इन चीचों कर ले रहे हैं मैं तो यह कोई ज़्यादा भी नहीं कह रहा हूँ एक तो YouTube की क्लासिज दूसरी मेरे अपनी अपनी अपने नहीं डालना जाता मैं मेरे को पैसा कम अर्णिंग हो जाएगा परंतु मैं मैं अपने अपने बर्डन नहीं देना जाता ठीक है अब टेस्ट में क्या होगा जित्ता भी टेस्ट होगे ठीक है आपका टोर्जन हो गया उसके बाद में आपका क्या हो गया सप्रिंग हो गया सप्रिंग का अलग से टेस्ट हो जाएगा फिर एक पूरा बेसिक जित्ता भी है पहले का उसका कंबाइन टेस्ट आपको लाश्ट में जाते जाते आपको मास्टर टेस्ट भी देखने के लिए मिल जाएगा कि लाश्ट में अपने कुछ दस टेस्ट ऐसे रखे जाएगा आपके मतलब जिस बंदे ने पास कर लिए वो बंदा कंफर्म पास है ठीक है उन्हें एक्जाम में ये सब कुछ मेरी प्लैनिंग चल रही है मैं कोई ज़्यादा पैसा नहीं माग रहा हूं अगर आपको ज़्यादा पैसा लग रहा है प्लीज मत खरी दिये आप मुझसे नहीं पढ़ना जाते है आप मत पढ़िए मैं आज बड़े अथे मूड़ में मेरे कोई फाल्टू की बात तो बिलकुल नहीं जाएगा आपका चलेगा दादा फ्री के लिए मैं मना नहीं कर रहा हूं फ्री आपका कंटीनियू जाएगा एक ना मुझे भी बाबाजी मिले शंत उनने मुझे एक डायलोग मारा है यारो मुझे वो डायलोग ना मेरे जिमाग में फिट हो गया मुझे करो मैं डायलोग बोल रहा हूं मुझे करो हर रोज करो यदि नहीं मिलती तो खोज करो ये सिंदादेर मैं मैंने ना अपनी जिंदगी में बना लिया मौज करनी है और वह भी रोज करनी है मौज नहीं है तो जाके खुज़ो उस गढ़ recipro कि हाव उस ईस वहाँ चलते है या मज़े आएंगे ठीक है मज़े करो अपने काम से काम रखो अच्छा रहेगा किसीने कुछ के दिया उसकी बात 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 मैं आप कहहरे हो कि यहां मैंने गलत किया या उसने गलत किया प्रोलम इत्टीख बात की रवाँ में सर पिर्फ कोती बात की मैं बस अच्छा कर रहा हूं अच्छा का dessa यहां मैं उस चीज़ को फार्वाइड कर रहा हूं Now the की बात नहीं करना चाता ठीक है पेड़ गोर्षी लॉंच करूंगा मैं पहले बार बार यह चीज कह रहा हूं आप खरीदना चाते हैं आपकी मज़्जी है एक परकार से मैं यह नहीं चाता कि मैं आपको यूटुब पे भी बढ़ाता बढ़ाता यह कर दू यह मुझे इस ची है मेरे को कोई यहां पैसा नहीं मिलता ठीक है यूटुब से यह किसी भी चीज से खौप किसी को इस बात का बुरा नहीं लगा होगा ठीक है तो चलिए आज का सैसे नहीं खतम करते हैं बहुत लंबा होगा प्लीज लाइट करना वीडियो कमेंड करना सेर करना सब्सक्राइ और मुझी यह भी पता है आप सभी सबस्यरत को फोलो नहीं करोगे आप सट को फोलो नहीं करोगे जो करेगा नवह पक्का पेपरपास इस लिक के लेड काई मिलता कुछ च्छा और इससे कम आप जाती हो तो आप से बड़ा बेवकूफ कोई नहीं है ठीक है चार गंटे वाले प्लीज आप प्लीज प्लीज रिक्वेस्ट है हाथ जोड़ देता हूं दादा आपके सामने ठीक है चार गंटे का कोई टाइम डिवल नहीं होता प्लीज थोड़ा सीरियस होके बढ़ लो तो आपकी जिन्दगी आपके बच्चों की सबी की आपके पुरिवार की जिन्दगी सबर जाएगी होप सो आपको आज का सहसर अच्छा लगा मुझे बहुत मज़ा आया आपसे थोड़े मोटी बाते करके अच्छा लग रहा है मुझे आई होब आपको भी कोई कन्फूजन नी देए जो भी बाते थी मैंने कह दी और वो बाते में रिपीट मत करना अभी कोई जो बाते थी वो यहीं खतम कर देना जिसका जित्ता था उसने वो कर दिया मेरे साथ जो करना था उसने कर दिया ये जो भी जो भी इसको आप कहना चाओ मुझे गलत कह रहे हो जो वक्ति मुझे गलत कहता है वो अपने आप तक उस चीज़ को रखे जो वक्ति मुझे सही कहता है वो भी अपने आप तक उस चीज को रखे अब इस चीज को अपनोंने खतम करना है होब आपका दिन अच्छा जाए धन्यावाद आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक अपना धन्यावाद